गुरुजी एक चीज है कभी कभी देखा गया मतलब गलत नहीं करते तभी मतलब कभी अब ऐसे आप अच्छे हो निर्पराध हो कोई पाप नहीं किया लेकिन वो पाप जिसका आपको कभी दंड नहीं मिला और आपसे गलती हुई आपने कभी प्राष्चित नहीं किया वो आपको असली सत्य जगये में जहां बिलकुन निर्दोस वाँ दंड दिलवा देगा यह हमारी बात को मान लेना वो हमारे कर्म काफल हमको भोगना पढ़ेगा रामकृष्ण परम्हुंसे जी बहुत दिव्य वस्था को प्राप्त महापृष्ण गले में कैंसर था क्यों था भाई भीश्म जी को छे महिना बाणों की सजा सहिया पर सेहन करना यह क्या है अवश्य में भोगत अब्यम कर्तम कर्म शुभा शुखम बिना किसी हमारे कर्म क हमको कोई फसा नहीं सकता यह सत्य बात है कि वर्तमान में आप बिलकुल निर्पराद हैं लेकिन आपको दंड मिल रहा है वो आपका पूर्व कर्म जवर जस्ती जिसको आपने कभी व्यक्त नहीं किया जिसको कभी दंड नहीं भोगा गया वो आपको दंड भोगता रहा है इसके अलावा कोई भी हमें दंड नहीं दे कुछ अपराद ऐसे होते हैं जो ततकाल नहीं पट जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं सही मानदारी से देखो अपने लुख सब जिनको कोई नहीं जानता है और आप जानते हैं इसी जन्म में ऐसी कितनी सेकुनों गलतिया हैं जो हमारी गलतियों का कोई दंड नहीं मिला और हमने गलती की है और हम कभी गलती माने नहीं और छुपा के मुस्कुरा के कि हम बड़े चतुर है नहीं चतुर नहीं वो बीजबो गया है अब वो ऐसी जगे फसाएगा जहां तुम कसम खाओगे कि हमने बिलकुल नहीं किया हूं मानते हैं आपने नहीं किया लेकिन ये वो कर्म का दंड है जो आप बीजबोय हो आप उसका दंड नहीं उसका प्रैस्चित नहीं कोई जाना नहीं तो लोग भगवान पर आरूप करते कि हाथ उठाक कहते हैं सत्य कहते हैं मैं निर्दोस हूँ पर उस भगवान ने देखो मुझे दंड दिया पक्का समझो उसके अन्याय होता है तो इमांदारी से देखो इसी जन्म में देखो क्या हर पाप का प्रेस्टित आपको मिला है हर दंड मिला है 5 मिनट की गलती खुल जाती है तो 20 साल की सजा होती है और ज्यादा हो जाए तो काफांसी की सजा हो जाए ऐसी कितनी गलतियां की है जो भगवान ने बख्ष दिया है और आपकी छुपी हुई है हम सब उसी लाइन में खड़े हैं हम ये कहते हैं कि आग तक बड़ी कृपा हुई वैग्यानिकों के पास इतनी छमता नहीं है कि वो हमारी पूर्व चिप को टीवी में दिखा सके नहीं तो अच्छे-च्छे की पोल खुल जाए नहीं बोले दस वर्स से बीस वर्स की तो भगवान को कोशो मत इमानदारे से तुम न्याय करो अगर यही तुम्हारे आचरण किसी और के होते और तुमको न्याय धिस्त बनाजा इसे दंड दो तो कितने तुम आक्रोश में आके दंड देते जो तुमने अपराद किये जिनको खिलवार समझते हो वो नहीं गलती हो जाती है तो हम यह कभी ना को से कि हम अपराद नहीं करते पर हमको दंड मिला इसका मतलब भगवान के दरवार में नहीं है अन्याय कभी ऐसा नहीं वह वह पाप है जो तुम्हारा दबा हुआ था उसका दंड मिला पक्का अधिक जैसे जो हम नाम जब कर रहे हैं हमें तो पता नहीं पहले क्या पाप है तो आज के जीवन में तुम पता है ना तुम्हें आज कुछ ऐसा कोशिस करता हूंगे मैं से कोई पाप ना वह नहीं भाईया कोसिस और आज कोसिस कर रहे हो पूरा देखो आप जब से होस्तमाला है अगर हम उसको सही माइने में दाएरे में खीच करके आप से निरने करवाएं तो आपके द्वारा ही ऐसी गलतियां कोई यह नहीं कह सकता जूट वले बोल सकते हो कोई ऐसा नहीं कह सकते क्यों सरदी आती तो सबको सरदी लगती है गर्मी आती तो सबको गर्मी लगती है ऐसे सब विकारों से रचना है इ किवल अध्यात्म के द्वारा रोका जा सकता दूसरा कोई उपाय नहीं है इंद्रिया मन पापाचरण ही कराते हैं इसमें मतलब हमारे आगे दलील किसी किसले नहीं चलेगी क्योंकि हम उसी विसे में घुसे हुए हैं अध्यात्म हमारी पढ़ाई है उसको एक एक जिसे नहीं हैं अध्यात्म उनका अपरेशन करता अध्यान रखना तो जब तक अध्यात्म की जानकारी नहीं होई तब तक हमसे गलतियां होंगी होती रहेंगे नाम जब से इसको हाँ तो इतना नाम जब हो कि आप देखो नाम जब शुरू करोगे तो आप पहचानना जहां नाम जब करोगे गंध की सुरू हो जाएगी गंधी गंधी बाते आने लगें पहले जैसे हाँ वो क्या कि तुम्हारे मन की सामागरी बार निकल लए तका नाम जब करो अब जैसे नाम जब से सारे पापनस्ठ हो जाते हैं पका नस्ट हो जाते हम बिलकुल इस पर स्थ हम कोई अंद विश्वास वाली बात नहीं करते हैं, पूर्व के सारे नस्ठ हो गए, आगे समाल के चलने, गलती हो जाएगी, भगवान चमा करेंगे, उसके पाप नस्ठ करेंगे, आज जो आप नाम जब कर रहे हैं, वरतमान में जो आपके मन के पाप हैं, वो नस्ठ हो रहे हैं, जो आप जब से सब कुछ मिल जाता है तो मैंने पूरी जिन दिए आप पे को कर देगा नाम तुम नाम जब राधा राधा करते हो पापाचारन से बचते रो कायर बनके बैठना मतुछ मेहनत करो परिवार के सेवा करो ये परिणाम आपको महामंगल कर देगा जैसे मैं काम करता हूं मेरा रियल इस्टेट का काम है प्रोपरिटी का किराये पर गर दिलाना और परचेस में प्रश्ण बूली है प्रश्ण है कि मेरा साथ में फाइनेंस का भी काम है तो वह से कोई गलत तो नहीं है उसमें या हमको व्यापार ब्याज सब्द से इतना तो मतलब पता है कि जो ब्याज पर ब्याज ऐसे लेते हैं वो गलत है ऐसा हमने सुना है पड़ा नहीं है तो इस विसे को हमें घ्यान भी नहीं है क्योंकि यह हमारा विसे नहीं रहा तो हमें लगता है करोणों लोग ब्याज से जीते हैं जैसे बैं जैसे कभी प्रसंग भी आया तो हमें लगा जैसे पहले जमीदार लोग थे ना कि ब्याज पर ब्याजो ऐसे करके लोगों का धना पड़ाना लोगों को पीड़ा देना ऐसा इस पश्ट में कि आज आपको काम है आप हमसे 50,000 रुपे ले रहें लेकिन आपको 5 रुपे के दर या 6 रुपे के दर पर देता हूं वो आप वापस कर दीजेगा इतने पैसे दे दीजेगा तो वैसे उचित यह है कि यदि हम किसी का सहयोग कर पावें परित की भावना से आति उत्तम है पर सरकारी ब्याज से लाखो करोणों लोग जीते होंगे हमें लगता है और ज्यादा नहीं है हाँ यह ब्याज निशेद नहीं है क्योंकि यह सरकार को हमने दे दिया और वो उस हमको बाद में इतना तो वो चलेगा लेकिन यह जो होता सोशन व्रत्ति वाला हमें लगता है उसका निशेद होना चाहिए किसी को देके फिर सोशन व्रत्ति करे तो उसका निशेद अब ज्यादा तो हमें इस विशेका ज्यान हैं निने इसपस्त कह grow है कि हम बाबाजी रहे जो दोनों में प्रबीर हो ब्यवार में भाई प्रवीर हो तो बता सकता है हमारा तो अध्यात्मा का विश्य इतना जरूर लगता है कि वो कोई धर्म नहीं होगा जो दूसरे के दिल को दुखाए इतना जरूर हम समझते हैं दूसरे के दिल को दुखाए वो कोई धर्म नहीं होगा चाहे कोई भी क्रिया हो दूसरे के दिल को दुख पहुँचे दूसरे का शोषण उसे धर्मने कहते जिसमें दूसरे का हित हो दूसरे का मंगल हो उसे कहते अपना भी हित हो और दूसरे का भी हित हो अभी आप विचार कर लिए ललित भार्दवार जी डिली से राधा उल्लव स्रीवियों चुला राधा उल्लव शीहरी विंश्मार जी आपके चरणों में कोटी-कोटी पुनाओं गुर्दे भगवान आपने मेरे जीवन को पुन्ता बदल दिया आसकती अब केवल राधा नाम में है और आप में हो गई है पहले वाले मंत्र ना लेकर कहीं कोई अपरात तो नहीं कर अब आप उसको ऐसे भाव में ले लिए कि जो उस रूप में गुरुतत तो उस धाचे में प्रकासित था समझ रहे दाचे कभी गुरु नहीं होते यह पांच भौतिक धाचा जिसे मंदिर में भगवान विराजमान होते ना ऐसे पांच भौतिक देह मंदिर है और इसमें गुरुदेव भगवान विराजमान है वो भगवान है गुरुदेव कोई व्यक्ति नहीं होते है व्यक्ति गुरू की भावना कर लेते हैं कि हमारे गुरू जी गोरे हमारे गुरू जी ऐसे हमारे गुरू जगे लेकिन सच्चा से सिवही है जो हर जगे अपने गुरू तत्व को देखता है खन्नमंडला कारम व्याप्तमें चराचरम तत्पदम दर्शितमें दर्शिता बेन तसमै स्री गुर्वे नमा तो वो भाव करो कि जो गुरू जी ने हमें मंत्र दिया हम भले नहीं जपा लेकिन उसका फल मिल गया कि इस रूप में मुझे गाइड करने वाले परमार्थ के गुरुदेव मिले और राधा नाम रूपी अम्रत्थल मिला अगर हम ये मानेंगे कि वो लगू और ये स्रेष्ट तो आगे चल करके भाव बिगड़ जाएगा क्योंकि निव सही नहीं है निव ये माननी है कि उसी रूप में जो गुरुदेव करपा कर रहे थे वो इस रूप में आकर कि वो जो मंत्र दिया उसकी करपा हुए कि ये नाम पराप्त हुआ इसमें रतिकरलो कोई परिशानी नहीं है आपका सत्मार्ग पुष्ट हो और धन्यवाद है कि आप शंत वानी पर स्रद्धा और विश्वास किये, शंत वानी पर स्रद्धा विश्वास आप किये, इसलिए आपको धन्यवाद कि आपने अपने उपर कृपा करके अपने उद्धार के लिए कदम बढ़ा दिये, संत करपा और हरी करपा सब पर है लेकिन आपने उपर करपा कर ले वो मान हमारी बात को समझ न जैसे हमने रसोई परस कर रख दी अब आप पा ले हो तो हमारी मेनत सार्थक हो गई न और आप स्वस्थ हो जाओगे आपका पेट वर जाएगा ऐसे ही हम सब सास्त्रों से बीन बीन करके शब्द सब संतों से अपने अनुभो के मिला के रसोई तयार करके सत्संग दे दिया अब उसको आप स्वईकार कर लो आप परमात्रप्राप्ती की योगी हो जाएगे तो मेरी मेनत सफल हो गई मेरा सरीर दारन करना सफल हो गया और आपका काम मन जाएगा कि आप दुख निवरत्ती परमानंद की प्राप्ती हो जाएगे खूब नाम जब करो कहीं दोस दर्शन मत करो भाव यही रखो भगवान जिसको जैसा चला रहे हैं चल रहे हमको भगवान जहां जहां हाथ पकड़ कर जैसे आगे बढ़ाते जारे हैं वैसे हम चल रहे हैं बड़ी करपा भगवान के बस इतना किसी पर दोस दर्शन करके किसी को लगु मान कर किसी को हे भाव से तो वो भाव आपको आगे गिरा देगा ये बहुत सूक्ष्म भी से परमार्त का है अध्यात्म का वो भाव आपके साथ ही चल रहा है और कहीं ऐसी जगे जहां आपको उन्नती प्राप्त करनी हूँ वहीं वो आपको गिरा देगा इसलिए बिश्व में कहीं भी लग भाव नहीं होना चाहिए हे भाव नहीं होना चाहिए और सच्चे मानिये आप जिसे फिल्म देखते हैं तो आप उससे उदारन लीजिए अगर आप अभिने करने वाले को पहचानते हैं तो कभी वो बहुत अच्छा पॉजिटिव और वो करता है उसके रोल से और कभी निगेटिव बहुत दुष्ट रोल वो कर रहा है लेकिन आपके मन में क्या होता है यह जो अभिने कर रहा है यह बुरादमी नहीं है यह अभिने कर रहा है केवल ऐसा होता है नहीं ऐसे ही आप सच्ची मान लो इस पूरे संसार के रंग मंच पर केवल स्री क्रश्ण है मत्ता परतरम नान्यत किंचिदस्ति धनंजय किंचिन मात्र मेरे सिवा कुछ नहीं अब वो स्वांग कर रहा है वाराह रूप लेके सुकर का रूप लेके मत्स रूप लेकर कूर्म रूप नर रूप लेकर के अब उसी में कहीं तमोगुणी कहीं रजोगुणी कहीं सतोगुणी ये लीला है चल रहे अब आप नहीं जान रहे हो तो आप कर रहे हो ये बहुत बुरा आदमी है नहीं बुरा नहीं बुरा स्वांग है उसका चुकि इस समय वो तमोगुन का रोल कर रहा है इस समय रजोगुन का स्वांग रच रहा है इस समय सतोगुन का रच रहा है हमरी बात समय में आ रहे है और एक है त्रिगुनाती तलीला जो माया रही थै उसी की प्राप्ती के लिए हम भजन कर रहे हैं तो हम किसी के निंदा करेंगे, मानो अपने स्री कृष्ण की निंदा कर रहे है, अपने गुरू की निंदा कर रहे है, अपने हरी की निंदा कर रहे है, नहीं वो बुरा नहीं है, बुरा स्वांग कर रहा है, ये बात समझ लो, अंदर तत्व है, जैसे कई बार हमने सरल भासा में बताया है कि हीटर में गर्मी एसी में ठंडी फ्रिज में बर्फ जैसी ठंडी एक दम बिजली एक ही है न यंत्र के प्रभाव से उसका प्रणाम अलग-अलग दिखाई दे रहा है लेकिन पावर एक ही है बस हम पावर को देख लें तो दोस्दर्सन खतम हो जाए सम्मेक भ प्रियोगे लगे-लग हो रहा है तो तमोगुणी है तो तमोगुणी आचरन करेगा हिंसाक रोद बवाल रचेगा रजोगुणी है तो भोग इस्वर्य अभिमान और सतोगुणी है तो दयासर दा भक्ती दिखाए और त्रिगुणाती थे तो भगवत सो रूप है यह यह नाटक शल रहा है यह पहले रूप नहीं था यह अभी कुछ दिन बाद नहीं रहेगा यह बीच में भास रहा है मैं पहले भी था मैं अब भी हूं और मैं बाद में भी रहूँगा मैं समझे रहे न मैं में जो जोड़ा गया वो पहले भी नहीं था अब भी नहीं है वो आगे भी नहीं है अब भी नहीं कैसे जैसे हम यमना जी के जल को देखा विलाओ ये वही जल है तो सही पूछो तो जिस पे पहली दृष्टी पड़ी वो कितने आथ दूर निकल गया जल जानी जीव समझ लए पारा इसलिए बहुत कृपा है उनके ऊपर शराब नहीं पीते मांस नहीं खाते पराई माताओं बहनों से बेविचार नहीं करते नाम जब करते धर्म पूर्वक धन कमाते अपने परिवार के सेवा करते भगवत प्राप्ती के लिए परियाप थे इत पशुत जीवन है मन मानी कर लो भाई आगे जब विधान आएगा फसल बोए हो ना तो जब फसल काटो तब फिर पता चलेगा अभी तो कोई बात नहीं है अभी फसल बो रहे हो इसलिए आपको पता नहीं चले जब काटना पड़ेगा तब पता चलेगा इसलिए बहुत अगर आप दूसरों को दुख दे कर हिंसा करके बेविचार करके ऐसे धने कत्रित करोगे वो अशान्ती पैदा करेगा इस लोक में भी आपको अशान्ती रहेगी और बाद में परिणाम में आपको दुरगती भोगनी पड़ेगी देखो कानुन के खिलाप में अगर फस होती है ना ऐसे यह तो एक देश का संभिधान है पूरे अनंत ब्रह्मांडू का एक संभिधान है जिसे भागवतिक संभिधान कहते हैं और उसमें दंड मिलता है नर्क में ऐसा ना समझो कि कोई गफ है जिसे कह दे कि जब चूरी करोगे पकड़ोगे जाओगे तो बहुत पिटाई होगी और सजा होगी बुले गफ है तो जब फस जाते तो हमें एक बार गंगा किनारे एक मिले थे हमें जो मतलब इससे आचरन करते थे वो छुपे-छुपे भाग रहे तो उन्होंने हमका तो आपको कश्ट भी भुआ हो ता वहां दिखा रहे थे नाखून सब उ हिर्दय नरक में हिर्दय ही नह plan देने वाले धाले यह हैं हिर्दय इसलें पाप आचरण मत करो गंदे हाचरण से कभी किसी को सुख BEN मिला खूब नाम जब करो आप जैसे जैसे नाम जब करेंगे गंदे आचरन छोड़ेंगे वैसे वैसे सब संतों की क्रपाप के उपर अपने आपा जाएगे यह जामवंत जी कहे रहे हैं भगवान स्री राम जी से जामवंत कहा सुनुर घुराया जा परनाथ करहु तुम दाया ताहि सदा सुभ कुशल निरंतर सुर नर मुनि प्रशनता उपर सुई विजई बिनई गुन सागर तासु सुजस त्रैलोक वुजागर जिस पर भगवान की दया है उस पर सब रिशियों की दया है क्या दया भगवान की दया का लक्षन ये कि हम गंदे आचरण नहीं करते हैं हम नाम जब करते हैं हम धर्म पूर्वक अपने कर्तब से धन कमाते हैं परिवार की सेवा करते हैं समाज की सेवा ये है भगवत दया पात्रका लक्षण। भगवत कृपा पात्रका लक्षण। अब माला जपोगे तो हमारी बात को सही डंग से पकड़ नहीं पाओगे और जब पूरी एक आगरता से आप चातक की तरह हमारी तरफ देख रहे हो उमारी बात को तो आपको बात पकड़ में तो सतसंग के समय केवल सतसंग सुने अब दूसरी बात अब जैसे तुम्हारा मन भाग रहा है सतसंग में नहीं लग रहा है तो उसको फिर मफसाते हैं और सतसंग में अगर एक आगरता बंदी तो इसे रोक दिया जा मन फिर चंचल हुआ तो फिर शुरू कर दिया ऐसा कर सकते हैं पर वास्तिविक उपाशना में एक आगरता पूर्वक करें जैसे नाम पर दूनों बाते हैं अगर मन भाग रहा है संसार की तरफ तो उस समय में नाम से गेरते हैं अंदर चल रहा है और सत्संग सुन रहे हैं अगर सत्संग में एक आगरता हो जाए नाम चूट जाए तो कोई बात नहीं क्योंकि सत्संग जो है वो भगवत सो रूप है ठीक है अरजी क्या मंदिरों और तीर्ट सलों पर प्रभू से प्रभू को मांगना क्या उचित है हां बड़ी है मांगना चाहिए आवश्य मांगना चाहिए वहां प्रणाम करके हां जूड़ करके प्रार्थना करने चाहिए कि प्रभू के चरणों में प्रित्य हो हेनाथ आपका नाम हमारी जिब्या पे चले हमारा मन शुद्ध होकर आपके चर्णों में लग जाए ये मांगना चाहिए जरूर इसी मांग से हम सम मांगे मिटा देंगे ये अगर मांग जागरत हो गई कि हमें प्रभु चाहिए तो निश्चित माया पर विजय प्राप्त कर लेगा प्रभु से ये बात जरूर मांगनी चाहिए कि है प्रभु आप अपना में भजन दे दीजे आप हमारे मन को अपने चर्णों में लगा लिजे हे नाथ हमारे अंदर कोई इच्छा न रह जाए केवल आप ही हमें प्यारे लगे ये तो मांगना ही चाहिए ये तो प्रारतना करनी ही चाहिए रभीन चोहान जी रादा अलब स्रेओर इच्छा गुर्देव रादे रादे गुरुदेव आपकी चोड़नों में कोटी-कोटी प्राव गुर्देव सरप्रतन तो मैं आपको धन्यवाद कहता हूं कि आपने मुझ में भक्ती का संचार किया है प्रसार किया है ये इतना महापापी हूं कि मैंने कभी भगवान का भी अस्तित्व नहीं माना मैं पूरी तरहां से नास्तिक था मेरा पूर जीवन आपके, मेरे जीवन में आने से बदल गया. अब मैं रोज नाम जब करता हूँ और अखंड नाम जब करने का भी प्रयास कर रहा हूँ. गुरुदेव, मेरा एक प्रेशन है कि मने आज तक जिन संतों के प्रती इज़त भावना नहीं की, उनके प्रती मेरे मन में पाखंडी दो सुथपन होते थे और भगवान का भी कभी अस्तित्व से कार नहीं क्या. गुरुदेव, क्या ये मेरा इगोर अप्राद श मा लाइक है क्या, मेरा इप्राद नस्ट करने के लिए मुझे क्या करना 식ी है, मैं क्या करूँ मारा जी? अप्राद नस्ट हो चुके है तभी नाम में प्रीत हुए है. संत माता के समान हरदय या कई माताओं का मिल करके हरदय समझ लो जिसे आप माता को अर्शुद्य शब्द भी बोल दो या उनको अपमानित कर दो तो उनका हरदय यही चाहेगा कि आपको कभी चोट भी न पहुँचे आप सदे उश्वस्त रहें, मा का हरदय यहीं चाहेगा ना, ऐसे संतों का हरदय होता है, वास्ति जो भगवान के मार्ग के पथिक होते हैं, उनकी जब कोई अभेलना करता है, निंदा करता है, अपमान करता है, तो करत जे अनुशहन निंदक तिनों हुपए अनुग्रह कियो उन पे क्रपा करते हैं, रोश नहीं करते हैं, जैसे कैलाश परवत से जब भगवान शीव ने देखा विविशन जी को रावन ने लात मारी, और विविशन जी ने हाथ जोड़ कर कहा, तुम पी तुशरिष, भले ही महिमारा, राम भजेहित, नाथ तुमारा, तो भगवान शीव बोल पड़े, उमा, संत के, यही बड़ाई, मंद करत जो करे, भलाई, देखो विविशन संत है, उमा, यही संत की महिमा है, वो लात मार रहा है, वो हाथ जोड़ कर उपदेश कर रहे हैं, कि राम भजेहित, नाथ तुमारा, शब संतों को मन से प्रणाम करो, अंदर स माता के समान कोई अपराद नहीं, संत बड़े करपाल, अगर उनकी करपा ना होती, तो आज आपका भाव ना बदलता, नहीं, बदल गया, तो अपराधी का भाव नहीं बदला, आप अपराधी नहीं है, अपराधी का कभी भाव नहीं बदलता, इसका मतलब, आपने जो भी आज तक किया, शंतों ने माना ही ने, भगवान ने माना ही ने, तबी तो हमें रास्ता मिला, ने तो पापवंत कर शहज शुभावू, भजन मोरती भाव नकावू, जो पे दुष्ट हरदय सोई होई, मोरे शनमुखाव कि सोई, दुष्ट हरदय आतली आ सेता है, भगवान के या भगवत भक्तों के सामने थुड़े है, वो तो कृपा पात रहता है, कृपा हो गई, इसका मतलब सब किलियर है, पीछे बराबर कर दिया, आम तो आमश्वर पापे भ्यो, मोक्षिश्या में मा सुचा, भगवान का ये वचन सत्य हो रहा है, कि वास्त्विक मेरे द्वा आप राध हुए, भगवान ने माना ही गए, उन्होंने कृपा कर हमें सत्मार्ग दिया, अब ऐसे भगवान और ऐसे भगवान के भक्तों के चरणों में बार बार नमन और हम दैन्य होकर अपने जीवन को शार्थक करें, बड़ी कृपा हुई, जो आपने दुरगती से अपने आपको कृपा करके बचा लिया, लही तो बैष्णों संतों के प्रति जो हमारी भावना नकालात्मक थी, वो हमारा नाश कर देती पक्ता, क्योंकि संतों के वचनों पर ही परमार्थ का प्रकाश होता है, वो आप खुद अन्वो कर रहे हैं, शास्त्र में जो लिखा है, वो हम पकड़ नहीं सकते, शंतों ने पकड़ कर उसे रस्मे सब्दों के द्वारा हमें दिया, शंत ऐसे समझो जिससे सास्त रूपी समुद्र का मन्थन करके, जो समुद्र में सबसे पहले 20 निकला, उसको तो सीवरूप से पी लिया, जो अम्रत निकला, उसे बटवा है, तो जो सास्त्रों का मन्थन किया, उसका सार जो अम्रत है, वो सत्संग में मिलता है, कोई एक सब्द अमुक सास्त्र का है, कोई एक शब्द अमुक, कोई एक अनुभव का है, कोई एक महापुरूश का सम मिला करके सत्संग में मिलता है, इसलिए सत्संग सार वस्तों होत यह असीम करपा पर आपने जो देखो लक्ष बन गया ना तो छूटने की बात पर द्याल नहीं दिया लक्ष बन गया तो निश्चित वो लक्ष आपको छूटने नहीं देगा एक दिन ऐसा आजाएगा तद विस्मरनें परम व्याकुलतेती अगर एक शन के लिए भी विस्मर अहार शुद्र के आचरन शुद्र के और दूसरों में दोस दिखाई देने पर भी उसके निंदा मत कीजिए भगवान जिसको जैसे चला रहे हैं वैसे चल रहा है यह माया का खेल है कोई रजोगुणी खेल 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 ला है कोई तमोगुणी खेल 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 ला है कोई पुनि और कोई त्रिगुनाती एभजन सत्यता पे चलना भगवान का चिंतन भगवत सेवा परमहित इस सब त्रिगुनातीत है यह भगवत सोरूप है तो हमें चाहिए कि हम किसी की निंदा न करें आज का सत्संग सुना था क्या प्रारम से प्रारम का मतलब होता सवाचार रैठे थे तो आज थोड़ा बिलंब हो गया तो हो सकता है चार पचीस पर सुरूब हो तो जब सत्संग कहीं सुनने को जब जैसे संतों को मिले ना उसमें बिलंब सब्दने होना चाहिए जैसे अम्रतबट रहा है पता निकौन सी पंक्ति एसी जो हमारे जीवन को उठा दे और वो निकल जाए तो हमें दोड़ करके जाना चाहिए और राइट टाइम के दस मिनट पहले बैठ जाना चाहिए और जैकारा लगने के बाद में उठके जाना चाहिए ये सत्संग का सुनने का नियम है गुश्वामी तुलसिदार जी को जो हनवान जी का परिचे भूत न जाते हैं मतलब जो महान भकता है उसका ये सुरूप है उनको क्या सुनना वो ग्यानी नाम अग्रगर्णियम लेकिन सत्संग की महिमा है तो अगर आज सुने होते तो बहुत बड़ी हाँ आई इसमें से किसे इन सुना आच का सत्संग हाँ उसमें सबसे बड़ी बात थी सहन सीलता यदि आपको कोई गाली देता है अपमान करता है निंदा करता है यदि आप में सामर्थ है कि आप उसको दंड देद सकते हैं लेकिन आप सह गए तो आपको भगवान इतनी उचाई पर चड़ा देंगे फिर कोई अपराद करेगा भी तो आपको गुस्सा नहीं काम करोद लोब आपको छू नहीं सकेंगे ये अध्यात्मी की सामर्थ है ये सारी रिक बल नहीं काम करता है इसमें अध्यात्म बल काम करता है तो अब जैसे कोई गलत है हमें दिखाई दे रहा सौ परसंट गलत है पर हमें ये मानना है कि ये माया के दौरा पेरित है हम उसक से कह सकते हैं भाई देखो तुम गलत चले हमने संतों से सुनाए सास्त्र में शुना ऐसे आच्रन करना गलत होता है फिर भी नहीं मानता तो हमें न द्वेश करना न मित्रता करना हमें दूरी हट जाना चाहिए जाके संग कुमति मति उपजे करत भजन में भंग तजो रिमन हर भी मुखन को शंग पर हम उसके निंदा नहीं करेंगे अगर निंदा करेंगे तो उसके जो पाप हैं वो हमारे उपर आ जाएगे हमारी बुद्धी मलिन हो जाएगी वो वैसे ही आच्रन वाले हम बन जाएगे खुमनाम जब कीजिए जीवन का लक्ष बना लिजिए के हमें धन भी कमाना है चार पुरशार्थ है धर्म अर्थ काम मोक्ष हमें धन भी कमाना है क्योंकि परिवार की सेवा करनी है सरीर को चलाना है धर्म से धन कमाना है जीने के लिए और जीना है लक्ष के लिए लक्ष भ द्धन के लिए धर्म पूर्वक हम कमाई करेंगे यह बात बहुत कम समझ में आती है जीने के लिए धन चाहिए सबको पता है धर्म से युक्त जो अर्थ है वो आपको भगवान की प्राप्ति कराने में सहायक होगा पाप का पैशा पाप ही सुचवाएगा और पाप ही धर्म युक्त कमाई करें यह जीने के लिए लेकिन जीवन का लक्ष भगवत प्राप्ति है हम जी रहें स्री भगवान की प्राप्ति के लिए इसलिए हर समय राधा रादा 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 Finally Krishna Krishna जो नम्प्रियों गुर्देवने दिया हो हुँम नामजव करें ठीक है और धन्यवाद आपका, क्योंकि आपने बात मानी तो आपका परिवर्तन हुआ, हमारी बात से परिवर्तन नहीं हुआ, परिवर्तन हुआ आपकी स्रद्धा से, भगवान ने कृपा करी, जो आपके हदय में संत वानी के प्रत्ष्रद्धा कर दी, आपने स्वैकार किया, तो माँ बच्चे को जब दूद पिलाती न अगर उप पी लेता है तो माँ को खुशी होती है और आसिरवाद देती है दूद पीने से बच्चे पुष्ट होगा लेकिन माँ को सुख होता है कि मेरा बच्चा दूद पी लिए आप स्वस्थो कर खेले जाके वो इसे पीठ में हाँ दे बहुत अच्चे राजा बाबू तुमने दूद पी ला ना आप खेलो ऐसे ही राजा बाबू तुमने हमारी बात मान ली तुम धर्म से चलने लगे भगवान के मार्ग में चलने लगे इसलिए आप सुखी रहोगे आप धर्म से चलोगे तो यह हमारे जीवन की सार्थकता है आपने हमारे जीवन को सार्थक होने में हमारी बाणी को सार्थक होने में सहयोग दिया तो आपका जीवन सार्थक हुआ ये बात से हमारा जीवन सार तक हो गया तो धन्यवाद आपका जो आपने हमारी बात मानी ये सबके लिए जो आप बात मान रहे हो ये हमारे उपर करपा कर रहे हो क्योंकि ये हमारी ड्यूटी है हम भगवान के शेवक है और ये भगवान की सरष्टी है अगर इस सरिस्टी में सुधार हो जाए थोड़ा भी तो हमारे स्वामी की सेवा कर लिला तो आप हमारे स्वामी की सेवा में सायोगी बन गए आप बात मान गए आपका दीवन सुख में हो जाए यह हमारा लख्ष है जिसके चलते हम अपने समन्दी जन्हों और आसपास के लोगों से ज़्यादा वहवार नहीं रखते जिससे उन लोगों को हमारा ये वरताव अच्छा नहीं लगता तो गुर्देव ऐसा करना ग्रस्ती में दोश्ट तो नहीं है? अब आप जो अश्ट्याम सेवा और स्रीजी से दुलार करना अच्छा समझ रहें तो फिर वो रुचेगा भी नहीं क्योंकि जब इधर प्रियता बढ़ेगी तो उधर प्रियता नहीं रहे पाएगी हाँ भगवत सुरूप मानकर कभी कोई भी आए तो सबका श्रमान है प्रिवचन है सब जीवन सो प्रिती लेकिन सब दागे देखिए रीत निवाहत आपनी हम सबसे प्यार से मिलेंगे लेकिन अपनी रीती से अगर आप प्रिया प्रितम की चर्चा से बिलक प्रपंच की वारता करेंगे तो अगली बार से दरवाजा खुलने में समस्या हो जाएगी रीत निवाहत आपली हमें आप से कुछ चाहिए नहीं आपको भगवान के समानादर करेंगे लेकिन भगवत वारता करो, प्रिवार किसी की निंदा, इस्तती, गाउंगा, रके, प्रपंच की राज, कथा, लोग कथा, काम कथा, प्रपंच कथा, ये साब नहीं, तो अपने आप उन लोगों को जो संसार प्रिय है, उनको आप अप्री लगने लगेंगे, वो आप से अप प्रिया प्रितम की सेवा में भावा जाता है, तो फि ऐसे रहे मनों चिनहारो ना, क्यों? अब वो प्रपंच करने आये हैं, प्रपंच की बाते करेंगे, मौसी ऐसे थे, भुवा तुम ऐसे थे, अब वहां हमें सिरी जी को बोग लगाना है, अब वहां हमें सिरी जी को इस कि अभी समय तुम्हें सिरी जी को अमुख सेवा करने हो मौसी बुआ फूफा और तुम्हारे और सुनो ऐसा आइसा प्रपंज की बते ले होती घंटो कान में चिपका है भूम रहे हैं पता नहीं कौन सी वारता हैं हो रही है अपने तो ठीक है जैसे आप चल रहे हो बहुत ठ है कोई अपराज नहीं पर सबका आदर करना है कोई भी आजाए आदर करना है और अपनी बात बता देने हैं कि थोड़ी से अगर कृपा हो तो मस्री जी की सिवा में जाए हुआ पास समय थोड़ा कम है वो समझ जाएंगे कि यह हमारे लायक नहीं रहे जो किसी के लायक ले नहीं रहे ता वो प्रभु के लायक होता है वाद सबज़ लेला है कोई मित्र ने यह तो एक दिन सतसंग में बोले थे कलय परसु परसुवब परसुराम जी तीन नाम होते है घरीव है लावे परसुब थोड़ा बढ़ा हुआ ला परसुब परसुराम जी उसी का परसुब यह संसार प्यार करता है श्वार्थ का उसके मतलब लायक चीज हो यह संसार का स्वार्थ का सम्मंद है इसलिए जाकी प्रिन राम वे देही तजीटाहि kोटी वेरिसम ज़ध्यपिपरम सनेही संसार कीवल लोकिकता दिखता है अब आप अलोकिक मार्ग में लगे हो उनको इससे मतलब नहीं, आप लोकिक मार्ग से हट रहे हो, तो आपको उससे मतलब नहीं, तो मित्रता होए नहीं पाएगी, उनको तो असंतुष्ट होना ही पड़ेगा, अपनी तरफ से हम असंतुष्ट बेवार न करें, क्योंकि ग्रेस्ती में हो, बैराग्यवान को ये भी को आग्या है, कि बात कर सकते हुआ, इसके अलावा पिता भी साश्टांग प्रणाम करेगा, बैराग्य को पिता भी साश्टांग प्रणाम करेगा, शन्याशी को, वो पिता को भी नहीं, मा के लिए एक सास्त्री आदेश है, कि मा को देखते ही साश्टांग दंडवत, और ह आप कर सकते हैं बार बार मिलन बार बार दर्शन बार बार संभासन बेरागी का बड़ा कठिल जिएवल होता है तो आखिर का कहीं न कहीं अब ग्रेश्ति से आप अनुराग मार्ग में चल रहे हैं तो अनुराग में वहिराग गी रूपी सिंगासन पे ही अनुराग बिराग मान होता है तो राग रही तो होना ही पड़ेगा इसमें किसी का अपराद नहीं होता क्योंकि हम भगवान के निमित चल रहे हैं किसी को दुखा नहीं रहे वो अपने संबंद से दुख्य हो रहा हूँ उसकी बात है बिज भूशन दिवेदी जी राधा वल्लव शियर वेंश मारा जी आपके चरणों में कोटी-कोटी पड़ाओ भगवन हमारे ग्रस जीवन में विगत लगबग 34 वर्षों से घर में श्री राधा कृष्ण जी, गौपाल जी, देवी जी लक्ष्मिय गनेश जी की मूर्थी विग्रह के इलाबा श्री शालिग राम जी एवं शिवलिंग की पूजा नेत्य प्रति दिन सवी विग्रहों के शनान वस्त धूप और भोग द्वारा हमारी पत्नी करती चली आ रही है महरा जी, हम दोनों पती-पत्नी विगत आठ महा से श्री जी की क्रपा से धाम में निवास कर रहे हैं आपके द्वारा बताएगी विंदावन की रहने की पालना का प्राणपन से प्रयास भी कर रहे हैं परम पूजे गुर्देव आपके श्री चर्णों की क्रपा से दास की प्रेम भक्ति की उपासना की और प्रवित्ती बढ़ रही है यूटूब पर आपके ही श्री मुख से सुनाएं कि प्रेम मार्क में लौकिक और वैदिक समस्त सिधानतों को नमस्कार कर लेना चाहिए जब हमारे पैत्रिक गाउं में बड़े प्रिवार में कोई जातक या मृत्रिक सूतक लग जाता है तब मैं तो उनको ना मानकर यथावत पूजा सेवा पाठ सनलगन हो जाता हूँ परन्तु मेरी पत्नी मेरे विरोध करके सभी विग्रों को श्नानवस्त धूब भोग आदी बंद कर देती है अब मैं उनको कैसे समझाओ कि प्रेम इसमें एक बात देश समझना है कि जब हम रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो फिर किसी की नहीं चलती है जैसे हम ऐसे खाकी पहन करके चोराये पर किसी को नक्सा दिखाना चाहे तो नहीं बने जब सरकारी बिल्ला लगा है और पास है उस बिल्ले की दम से आपसे बलवान आदमी से भिगरू बात करेगा तो अदब बिल्ले का करेगा नहीं करेगा तो जब आप रस्मार्ग में रजिस्टर्ड हो जाएंगे तो फिर आपकी च्छाती में अपने आप हिम्मत ऐसी और आज फिर कुछ नहीं सुगाए देगा ला बढ़िव आनंद मोद सब के महा प्रेम सुरंग रंगी और न कछू शुहाय तिन को जुगल सेवा सुख पगी निशिद्यो से जानत नाहीं सजनी एक रस भीजी रहें गूप गूपिन आदी दुरलव तेही सुखें दिन प्रतिलहें रजिस्टर एक अपनी लाड़े लेज़े अब ना तो विरक्त हुए हो तो परिवागत का संबन्द है अचा ना रजिस्टर अस्ट्याम उपासना है क् तो इसलिए जो पत्नी कह रही है वह अपनी जगए सही कह रही है आप जो कह रहे है वह एसा ही पद्धती है लेकिν आप जहां सुन रहे है लेकिन अभी है नहीं वाँ इसलिए उसकी चलने दो जब आपकी चलने लगेगी हरदय की तो अरधांगी नहीं है उसका परिवर्तन स्वभाविक हो जाएगा अभी वो सही है ठीक है न अभी आप उसका विरोध ना करके अपने भाव को बढ़ाने की चेस्टा कीजिए क्योंक ठीक है आपना हमारे प्रेम शास्त्र में हो ना उस धर्म का त्याग किया है तो फिर अभी ठीक नहीं है web चलगे तस्मा शास्त्रम प्रमांत्यया-कार्य-बिवस्तित को हम अपने प्रेम सस्त्र की अनुशारे ही चल रहें जैसे जहां वेद शिद्धांत प्रमां है वैदि से लेते हैं तो अब जो यह सिद्धान्त में हम सब जगे कट कर दिया गया उव रसिकों की वाने से ग्रे नच्छत रतिथी वार सोवर सूतक इन सब को ज़ाड़ू लगा के सोनी लगा के साइड में आठो पहर किवल स्यामा स्याम की सेवा और दुलाद ग्यान धर्म ब्रत कर् प्रगट निपट केता की उपमा को नाई यह हमारी बणी जी है तो अब इसमें यह तमासा दूर से नहीं देखा जाता है प्रेम खेल यह समें कूदा जाता है अभी कूदे नहीं हो इसलिए बात कूद जाओगे ला फिर रंग बदल जाएगा फिर अपले आप बदल हमें लगता है कि सास्त्रों की संख्या में सिस्टे जल होंगे दस्यों हजार की संख्यां भी हो सकते हैं और जितने भी होंगे अभी दो-चार महिने से जुड़े उनकी बात नहीं कहते नहीं अनन्य परिपार्टी में खड़े हो गए हो प्रिया प्रीतम गुर्देव आचा रहा है वो इतना तो आई जाएगा हमारे माई स्यामा जुको राज चाहो बच्चा ही क्यों नहीं हो एक बच्चे-बच्चे के हरदय में महरानी जुकि ठसक मिलेगे हम सब सुनाते हैं गीता भागवत रामयर इतिहास पुरान लेकिन जितने हमारे विरक्त हैं जितने हमारे सब रसिकनन्न होंगे मिलावट होगी कि उनकी सेवा में कहीं भी कुछ भी मिलावट हो नहीं हो अब कभी उप्रदेश नहीं करते और सखिला दिया वहीं पहुँझ गया ला ये गुरु सिस्टी का ब्लूटूट सिस्टम होता है अगर शिश्य आत्म भाव से गुरुदेव को परब्रम्हमान का समर्पित हो जाए तो गुरुदेव के हरदय में जो चल रहा है उसिस्टी के हरदय में पहुंच जाएगा बिन चाहते हो पर अभी सिद्धांत में रत नहीं हो सिद्धांत में रत हो और उसको भी रत धीरे-धीरे करो तब वो परिपार्टी लागों से जाएगे ठीक है गुरुदेव भगवान आपके चड़नों में कोटी-कोटी नमाना माराशी जब से नाम जब करना शुरू क्या है तब से सुक दुख एवं जीवन की हर परिस्थिती समाने सी शुरू हो गई है मेरा बच्पन से लेकर अभी तक का जीवन दुखों वो कस्टों से असफलताओं से निकला है अब जब से आपका और श्री जी का आशे लिया है तब से सुक वो दुख वो असफलता तो आती है परन्तु आंतरिक भाव से मेरा मन शान्त वो सुक वो आनन्द में रहता है दुख वो अशान्ती अभी नहीं आ रही माराजी गुर्देव भगवान मेरा भजन का प्रभाव है यह या मेरे पुन्य खतम हो रहे है यहां राधरानी की दया है यहां आपकी कृपा है माराजी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा अब जैसा आप कह रहे हैं उसके अमसार कह रहे हैं कि अभी कोई टिकावी स्थिती थोड़ी बच्चा है पर अभी थोड़ी समझ ठीक हो रही है वो पूरु का कोई भजन रहा होगा अभी भजन का प्रभाव जो सत्संग सुन रहे हैं जो नाम जब कर रहे हैं वो भी मिल सक पर अभी कोई ठीकाव स्थिति नहीं अच्छा है पर अल्प है अभी भूमा नहीं है में कोई Siddhah amar ऐस्था नहीं है पर बहुत अच्छा है अगर इसा विचार आने लगा है कि शुक्ध५ में सद्धार छांगा कर रहे हैं रहे हम बिचलित नहीं हो रहे हैं इक़्भूम्यन पर ध्यान दीजिए आप नए यह वस्ता है अभी ब्रमचाइद के ठीक है नहीं ना इसलिए अभी क्या सुख दुख के सवाल बावा गया नहीं हां बच्चा देखो कोई बात सुन करके लिख देना और इस्थिती में आना बहुत कठीन होता है क्योंकि जब वह इस्थिती अभी गंदी बात है उसको अच्छे बच्चे बनों धन्यवाद है कि आप अध्यात्म मार्ग में चलना चाहते हैं इस सवस्था में आप अध्यात्म को समझ रहें पर केवल समझ से काम नहीं चलेगा उसको प्रयोग मिलाएं तो आप गंदी बात करते हो आपका ब्रमुचर है तो अब गंदा चिन्तन भी होता होगा तभी तो गंदी बात होती है तो अफिशुदार के है भी बच्चा सुख दुख में समानबाव कहां आया यह तो गंदी बात है इसको तो तो तुमें अशैनी होना चाहिए na तो यह इस्तिति ठीक है लें हम इसलिए करे रहे ने कि ह चुप चाप ऐसे आपको उत्तर देते हैं इसलिए कि अभी आपकी नवीन उस्ता आप अच्छे बन सकते हो आप अपना शुधार कर सकते हो तो जो गंदा चिंतन बन रहा है उसमें राधा राधा के द्वारा उसे हटाओ उसको काटो जो गंदी क्रिया करते हो उसको रोको क्यार जब गंदी होती है तो शरीर का डर्शन गंदा हो जाता है साथी जिसे देखने पर आपके नहीं है इसलिए इसी स्थिति को लाने के लिए पहले न्यू मजबूत करो अभी आपका कोई ब्याद तो हुआ नहीं तो आप भी ब्रह्मचर क्यों नहीं है अध्यात्मी की प्रथम सीड़ी में आपने आग लगा दी अच्छा ब्रह्मचर छीन करने की क्रिया होने के पहले उसका चिंतन होता है वो चिंतन पहले हरदय को गंदा करता है इसलिए शरीर को थकाव व्यायाम के द्वारा कुछ दंड वेठक दोड मेहनत प्रणायाम आशन इनको करो जिसे आपका ब्रह्मचर में रूची बढ़े और गलत क्रियाओं को त्याग ये और नाम जब कीजिए पढ़ते हैं हाँ खुब अच्छे से पढ़ाई करो पढ़ाई को भगवान का भजन मानो खाली समय में रादा रादा जपो गंदे बच्चों का संग मत करो किस्तितियां भी आ जाएंगे हमारे समाच की सेवा लाइक भी बन जाओगे अच्छे पढ़े लिकर किसी किसी भी डिपार्टमेंट में जाओगे तो एक अच्छे समाच से भी बन जाओगे क्योंकि आपको अध्यात्मे में रूची है तो अध्यात्मवान जब कोई पदा अधिकारी है कोई सेवक बन भी प्राप्त होगा तो समाच की अच्छे सेवा करेगा ठीक है